नमस्ते दोस्तों, नमः शिवाय, हैप्पी Teej. Finally Teej का व्लॉग आ गया। तो एक्चुअली कल फास्ट था, फिर आज थोड़ी सी टायर्डनेस लग रही थी, लेकिन फिर भी मैंने इसीलिए शाम हो गया, लेकिन मैंने कहा चलो वीडियो एडिट करके डाल देते हैं। बहुत लंबा वीडियो था लेकिन मैंने बहुत शॉर्ट करके डाला है इसको, ताकि किसी को देखने में कोई दिक्कत ना हो, बोर ना हो कोई। तो देखिए, सबसे पहले तो मम्मी का 11 बजे अचानक फ़ोन आया कि प्रीति जल्दी जल्दी करो, 11 बजे के पहले ही कम से कम भगवान की पूजा कर लो और जो भी दान करनी होती है ना चीज़ें वो कर लो, बाकी रिचुअल्स चाहे बाद में करना है, क्योंकि 11 बजे के बाद तीज ख़त्म हो जा रहा है, चतुर्दशी लग जा रहा है, चतुर्दशी नहीं चतुर्थी I think. फिर फटाफट मैं तैयार हुई और मंदिर गई, सोसाइटी में ही मंदिर है, फिर वहाँ गई, पहले भोलेनाथ को पूजा किया और सिंदूरा वगैरह लेके गई थी, माता रानी को चढ़ाया सिंदूर, फिर मैंने भी लगाया, सारी चीज़ें की। मतलब इतनी जल्दी जल्दी करनी पड़ी ना, क्योंकि सोसाइटी में प्रोग्राम था शाम 4 साढ़े 4 का, उस अकॉर्डिंग हम सारी प्रिपरेशन किए हुए थे। लेकिन फिर अचानक मम्मा का फ़ोन आ गया कि नहीं नहीं अभी जाओ अभी जाओ। फिर मैं फटाफट तैयार हुई, इतनी जल्दबाजी में थी कि 11 ना बजे, इसलिए मैंने साड़ी में पिन तक नहीं लगाया और ऐसे ही चली गई। फिर मैंने भगवान की पूजा करी, नंदी महाराज की पूजा करी, फिर घर आई। घर आके सबसे पहले मैंने 11 बजने में 5 मिनट कम था, फिर मैंने जो भी श्रृंगार की चीज़ें, कपड़े और जो भी अनाज पैसे वैसे दान करने थे वो सब मैंने किया पहले। फिर उसके बाद दोपहर में आराम किए। फिर शाम को जो हमारा पहले से डिसाइडेड था पूजा सोसाइटी में सारी लेडीज़ का एक साथ, फिर उसमें गई थी मैं। तो देखो ये हो गया है शाम, 4:30 5 बज रहे हैं। तो मैं इधर पीछे बैठी हूँ, दिख रही हूँ आपको। तो फिर मैं यहाँ आ गई थी, लेकिन मैंने चूँकि सारी चीज़ें सुबह ही कर ली थी तो इसलिए मैं कोई चीज़ें लेके नहीं आई थी, सिर्फ पंडित जी को देने के लिए दक्षिणा लेके आई थी। और पीछे हम लोग बैठे थे ना, भगवान को चढ़ा नहीं पा रहे थे, तो ये जो भाभी चढ़ा रही थी ना, <laughs> इन्हीं को हम लोग टच कर करके पीछे वाले, जिधर भी जो लोग पीछे थे ना वो आगे वाले को टच कर ले रहे थे, ऐसे करके। और पूजा वूजा हुआ, बहुत अच्छा लगा था। ये गौरी गणेश जी बने हुए थे, अरे गौरी गणेश जी नहीं, गौरी शंकर जी। और अच्छा तो लगता ही है फेस्टिवल, और ख़ास करके जब हम औरतों का करवा चौथ, तीज, ये सारी चीज़ें होती हैं, जब हम सब इकट्ठे होते हैं, सब सजते हैं, अपने लिए थोड़ा वक्त निकालते हैं, तो बहुत ही अच्छा लगता है। और ये मेरा बेटा कंटिन्यूअस मेरा कान पकड़ के मुझे तंग कर रहा था, उसको नींद आ रही थी, छोड़ ही नहीं रहा था मुझे, लेकिन निकल गया तीज, अच्छा निकला। इस बार तो मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत भी नहीं हुई थी फास्ट करने में। ये देखो, ये सर खेल रहे हैं और भी बच्चे खेल रहे हैं, और ये पंडित जी हम लोग को कथा सुना रहे थे जो पिंक कुर्ते में हैं।
तो इन्होंने कथा वगैरह करी और जो राइट पंडित जी के बगल में बैठा है ना लड़का, वो पंडित जी का ही लड़का है। तो ये हम सब औरतें थी, सारे लोग तो करते नहीं है सोसाइटी में, क्योंकि इसके पहले जो एक महीना पहले teej आया था ना, तो मैक्सिमम लोग वो करते हैं। तो कथा वगैरह हो गई थी। फिर उसके बाद हम सब ने एक एक करके आरती करा। उसके बाद क्या बोलते हैं, सब ने जो माँ गौरी को चढ़ाया गया था ना सिंदूर पीला वाला, तो ये वाला teej जो होता है ना Hartalika Teej, वो मैक्सिमम यूपी बिहार के ही लोग करते हैं। तो इसमें नाक से सिंदूर लगाया जाता है, बहुत अच्छा लगता है। तो पहले हम सब ने आरती करी, फिर सब एक दूसरे को सिंदूर लगाए। ये देखो मेरा बेटा बहुत परेशान कर रहा था, बहुत ज़्यादा। अच्छा नहीं, अभी हम लोग भजन गा रहे हैं आरती वगैरह हो जाने के बाद। जैसे रात को कीर्तन करते हैं ना, तो रात को तो हम लोग नहीं आने वाले थे, तो हम लोगों ने कहा कि 5-6 गाने अभी हम लोग भजन गा लेते हैं भगवान का। तो फिर हम सब बैठ के भजन गा रहे थे। भजन के बाद बाकी चीज़ें हुई थी। देखो सब भजन गा रहे हैं, मज़ा आया था teej में तो। अब करवा चौथ में और मज़ा आएगा। अब यहाँ पे भजन वगैरह हो गया था, 5-6 गाने हम लोगों ने गाए थे, और तो किसी को ज़्यादा आ भी नहीं रहा था। इस जनरेशन की यही प्रॉब्लम है कि कुछ आता जाता नहीं है ज़्यादा। फिर हम सब लोग खड़े हुए थे, फिर सबने एक दूसरे को सिंदूर लगाया था। देखो सब एक दूसरे को लगा रहे हैं। ये मेरी पड़ोसन थी, इनको मैं लगा रही हूँ। सब एक दूसरे को लगा रहे थे, बहुत अच्छा लगा था। लेडीज़ तो बहुत हैं, बट मैक्सिमम लोग करवा चौथ करते हैं और बाकी लोग जो इसके पहले हरियाली teej था ना वो करते हैं। ये हम कम ही लोग थे और कुछ लोग तो अपने घर पे भी कर रहे थे। फिर इन्होंने मुझे लगाया था, मुझे डायरेक्शन ही समझ नहीं आ रहा था ईस्ट वेस्ट का। <laughs> पीला सिंदूर आज भी लगता है ना तो अलग ही फीलिंग आती है। हमारे तरफ शादी एक्चुअली इसी सिंदूर से होती है, तो ये लगाओ तो एकदम न्यूली मैरिड वाली फील आती है। <laughs> इसके बाद पंडित जी सबके आंचल में एक एक प्रसाद जो माँ गौरी को और शंकर जी को चढ़ा था वो उठा के दे रहे थे। मेरा बेटा एकदम परेशान था, माँ एप्पल खाना है, माँ एप्पल खाना है। घर पे रहता है तो बच्चे नहीं खाना चाहते, बट बाहर गया है तो उसको एप्पल ही खाना है।
फिर पंडित जी एक्चुअली पहचानते हैं, तो फिर उन्होंने मुझे उठा के एप्पल दिया भी, ये देखो। फिर मैंने प्रणाम कर लिया था और एप्पल दे दिया था बेटे को खाने के लिए। फिर उसके बाद हम लोगों ने फ़ोटो क्लिक कराई थी। बहुत लंबा प्रोसीजर था ये और बहुत लंबा कार्यक्रम था, बट मैंने बिल्कुल छोटे छोटे क्लिप्स डाले हैं। उसके बाद हम सब ने ग्रुपिंग में फ़ोटो करी थी साथ में, बहुत अच्छा लगा था, बहुत मस्ती करी थी। तो वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं कभी कभी अपना डेली रूटीन या फिर फेस्टिवल सेलिब्रेशन शेयर करती हूँ और बाकी दिन मैं रेसिपीज़ जो है उसको मैं अपलोड करती हूँ। सब कुछ हो गया था, अब जिसको रुकना था वो रुक रहे थे। हम लोग फिर मंदिर में मत्था टेक के और फिर हम लोग आ गए थे घर, क्योंकि इनके भी दो छोटे बच्चे हैं, मेरा भी छोटा बेबी है, तो हम सबको घर जाना था। तो ये था हमारा Teej का व्लॉग।